मित्रो नमश्कार आज हम कोरोना वाइरस यानि कोविड नाइंटीन के बारे में बारचीत करेंगे यह सबी जाते हैं कि यह बिमारी चाइना के वहाँ शेर से शुरू हुई लेकिन एक क्रशन यह उठता है कि जब सबसे पहले वहाँ शेर में यह बिमारी फैली तो डाक्टर्स को कैसे पता लगा कि यह करोना वाइरस नमग बिमारी है हुआ यह कि वहाँ के अस्पताल में अचानक से कुछ रोगी बुखार के लिए दाखिल हुए और वहाँ अस्पताल के अंदर डाक्टर्स ने देखा कि कुछ रोगीयों को बुखार है, खांसी है और सांस लेने में तक्रीफ हो रही है और अचानकी इस तरह के मरीज ज्यादा संख्या में आने लगे पहले ही उनको लग रहा था कि यह कौन सी ब्यमारी है, जिसमें अचानक इस तरह के सिंप्टन्स मरीज में आ जाते हैं जब उन्होंने जाँच पड़ताल की, देखा कि इस तरह के मरीज रोज ही आ रहे हैं और सामाने तोर पे जितने बुखार के मरीज आते हैं, उससे कई गुना मरीज यहां पर हॉस्पिटल में भरती हो रहे हैं इसके बाद डाक्टर्स का माथा ठंका उन्होंने गहन जाँच पड़ताल करने शुरू की और वहे इस नतीजे पर पहुँचे हैं, कि इन सभी मरीजों ने एक खास मार्केट से मीट लेकर खाया था और उन्हीं लोगों के अंदर यह रोग हुआ यह पता लगने के बाद उन्होंने और जाँच पड़ताल की और देखा कि और अन्य मार्केट से जिन लोगोंने मीट लेकर भी खाया था तो भी उनको यह रोग नहीं था इसके बाद उन्होंने और जाँच की और जाँच करते करते यह भी पता लगा लिया कि यह रोग एक वाइरस के द्वारा हुआ और उस वाइरस की भी जाच करके उन्होंने पता लगाया कि यह करोना वाइरस है तब उन्होंने इसका नाम COVID-19 रखा और उसके बाद आगे का सिलसला शिरू हुआ इसके बाद यह करोना वाइरस की बिमारी वहाँ उस शहर से निकल कर अन्य शहर में गई और फिर उस देश से निकल कर अन्य देशों में गई और इस तरह से यह रोग पूरे देश में पूरे विश्व में पूरे विश्व के अंदर ही फैल गया और इस वकत कोई भी ऐसा देश नहीं है जहां पर यह रोग ना हो और पूरे देश के अंदर भी और दुनिया के सभी देशों के अंदर इसे लोग पीडित हो रहे हैं कुछ लोगों कोई मिर्तिवी हो जाती है तो इससे इसकी वज़ा से सारे के भैव्याबता है वैसे लोगों की अलगले थियोरीज भी हैं कि यह रोग कैसे फैला लेकिन यह जो मैंने बताया है यह भी एक कारण शायद हो सकता है और अन्य कारण भी लोगों के अलगले थियोरीज के हिसाब से हैं जिन पर मैं यहाँ पर अभी जिकर नहीं करना चाहता हूं वरना यह वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और एक डिवेट का इशू भी बन जाएगा कि इन में से कौन सी थियोरी ज़्यादा अच्छी है लेकिन सबसे में बात यह है कि यह बेमारी अब पैंडेमिक हो चुकी है कोई देश से अच्छूता नहीं है और विग्यानिक इसका इलाज निकाल रहे है लेकिन अभी तक इसका कोई इलाज नहीं निकला है विग्यानिक इसके लिए नईने दवाईयां की खोज करने कोशिश कर रहे है इसकी वैक्सिन भी बनाने की कोशिश कर रहे है और उसके उपर ट्रायल भी चल रहे है जब इसकी दवाई निकल आएगी इसकी वेक्सिन निकल आएगी तो उसके बाद लोगों को इस रोग से निजात मिल जाएगी लेकिन एक अच्छी बात यह है कि लोगों ने इस बेमारी के साथ अब रहना सीख लिया है वह सब प्रिकॉशन्स लेते हैं और अपनी जिन्दगी को एक आम जिन्दगी के तरफ चला रहे हैं लेकिन मेरी भगवान से यही प्रात्ना है कि इस रोग का जल से जल निजान निकले और लोग फिर पहले की तरह से ही आजादी की सांस ले सकें और अपने सब काम धंदे कर सकें अपने जीवन चला सकें धन्यवाद